Hello friends, D two Elec Tree में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। और आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक देखेंगे जो कि रिलेटेड रहेगा DC shunt motor का एमसीक्यू क्वेश्चन। तो क्वेश्चन बोल रहा है कि कोई एक DC shunt motor है जो कि 250 volt पे काम कर रही है और उसका जो टोटल करंट है वो है 20 एम्पियर का, और उसका जो शंट फील्ड का रेजिस्टेंस है वो है 200 ओहम और आर्मेचर का रेजिस्टेंस है 0.3 ओहम। तो हमें फाइंड आउट करना है कि आर्मेचर का करंट कितना होगा और बॅक ईएमएफ कितना होगा। तो इसके ऑप्शन भी गिवन है, तो हम इसको किस तरह से कैलकुलेट करेंगे वो देखते हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं, जैसे हर बार क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करते समय सबसे पहले हमारे पास जो डाटा गिवन है वो डाटा हम लिख लेंगे। जैसे वोल्टेज है तो V equal to दो सौ पचास volt और ये DC volt है। उसके बाद में टोटल करंट, टोटल करंट मतलब इसको ही हम बोलेंगे I L, तो ये हो गया 20 एम्पियर। उसके बाद में शंट फील्ड का रेजिस्टेंस दिया है, शंट फील्ड मतलब आर एफ की वैल्यू गिवन है 200 ओहम और आर्मेचर का जो रेजिस्टेंस है जिसको हम आर ए कहते हैं वो है 0.3 ओहम। तो हमें निकालना है कि आर्मेचर का करंट कितना होगा और हमें निकालना है कि इसका बॅक ईएमएफ कितना होगा। तो इसकी डायग्राम किस तरह से बनेगी वो भी हम देख लेते हैं। जैसे इसका आर्मेचर है, ये आर्मेचर है यहाँ पे गिवन, यहाँ पे इसके ब्रश लगे हैं, यहाँ पे आर्मेचर का रेजिस्टेंस होगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से हम वोल्टेज देंगे और ये शंट वाइंडिंग। तो यहाँ से हम देखते हैं कि वोल्टेज कितना गिवन था, 250 volt का सप्लाई हमने यहाँ से दिया। 250 volt का सप्लाई देने के बाद जो टोटल लाइन करंट था मतलब I L equal to, तो इसकी वैल्यू थी 20 एम्पियर। उसके बाद में जो शंट रेजिस्टेंस था गिवन था हमारे पास आर एफ इक्वल टू 200 ओहम और उसके बाद में आर्मेचर का जो रेजिस्टेंस था मतलब जिसको ही हम आर ए कहते हैं वो था 0.3 ओहम। तो यहाँ से हमें जो आर्मेचर का रेजिस्टेंस होगा वो फाइंड आउट करना है और जो बॅक ईएमएफ था वो फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे हम देखते हैं जैसे I L है तो I L total current है, तो कुछ करंट यहाँ पे जाएगा, कुछ करंट यहाँ पे जाएगा, तो ये I F कहेगा मतलब फील्ड का करंट, और कुछ करंट यहाँ पे जाएगा तो ये हो जाएगा Ia मतलब आर्मेचर का करंट। ये आर्मेचर का करंट हो गया, ये फील्ड का करंट हो गया और ये टोटल करंट। तो अब हमें यहाँ से Ia की वैल्यू निकालना है, तो हम यहाँ पे इजीली के सी एल अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे के सी एल अप्लाई करेंगे तो ये इक्वेशन इस तरह से हो जाएगा, incoming current equal to outgoing current, मतलब I L total current equal to field का करंट प्लस आर्मेचर का करंट। तो यहाँ पे हमारे पास लाइन करंट गिवन है तो ये लिख लेते हैं हम 20 एम्पियर का। I F की वैल्यू नहीं है हमारे पास, I F यहाँ पे है तो इसको हम इजीली निकाल सकते हैं। जैसे I F equal to V divided by R S H, V divided by R एफ मतलब आर एस एच भी बोल सकते हैं, फील्ड का रेजिस्टेंस। तो वोल्टेज हो जाएगा 250 volt divided by shunt field का रेजिस्टेंस था 200 ओम। तो यहाँ से हम I F निकाल सकते हैं। तो I F की वैल्यू आ जाएगी यहाँ पे 250 डिवाइडेड बाय 200, तो 1.25, 1.25 एम्पियर। तो I F की वैल्यू हमारे पास निकल के आ गई 1.25 एम्पियर। तो ये वैल्यू हम यहाँ पे लिख सकते हैं 1.25 प्लस आर्मेचर का करंट निकालना है तो Ia as it is रखेंगे। तो अब हमें आर्मेचर का वैल्यू निकालना है तो Ia इस तरह से आ जाएगा और 20 माइनस 1.25 अगर इसको हम सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी 18.75 एम्पियर। तो ये हमारा आंसर 1 जो है वो मिल गया। इसको देखते हैं हम, जैसे 20 माइनस वन पॉइंट टू फाइव को करते हैं तो, तो ये हमारा एक आंसर मिल गया। अब हमें यहाँ से ई बी की वैल्यू निकालना है। Ia की वैल्यू तो हमें मिल गई 18.75 एम्पियर। अब हमें बॅक ईएमएफ निकालना है, तो बॅक ईएमएफ के लिए हमारे पास फार्मूला है E B equal to V minus I A R A. ये हो जाएगा मोटर के लिए। अगर जनरेटर का पूछता तो वो हो जाता था E G equal to V plus I A R A, ये हो जाता जनरेटर के लिए फार्मूला। लेकिन हमें मोटर का कंसेप्ट देख रहे हैं तो मोटर की वैल्यू निकालना है तो हमारे पास ये फार्मूला हो जाएगा। तो इसमें अब हम वैल्यू पुटअप कर देंगे। जैसे ई बी निकालना है और वी की वैल्यू हमारे पास गिवन थी 250 volt माइनस Ia अभी हमने निकाला तो Ia की वैल्यू हो जाएगी 18.75 इंटू आर ए की वैल्यू हमारे पास गिवन है वो है 0.3 ओहम। अगर इसको हम सॉल्व करते हैं तो इसकी वैल्यू आ जाएगी 250 माइनस 18.75 इंटू पॉइंट थ्री, तो ये आ जाएगा 244 volt. तो ये हमारा सेकंड आंसर भी निकल के आ गया, आंसर नंबर 2। मतलब, मतलब आर्मेचर का जो करंट था वो निकल के आ गया 18.75 और बॅक ईएमएफ जो निकल के आ गया वो आ गया 244 volt. तो यहाँ से अब हम ऑप्शन देखते हैं, जैसे आर्मेचर ऑप्शन नंबर ए है armature current 18.75, तो ये बराबर है और बॅक ईएमएफ 244, मतलब इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बाकी बी भी मैच नहीं हो रहा, सी भी मैच नहीं हो रहा, डी भी मैच नहीं हो रहा, मतलब इसका फाइनल आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
तो एकदम स्टेप वाइज और इजी तरीके से हमने इसको सॉल्व किया। तो इस तरह के क्वेश्चन जब भी हम सॉल्व करते हैं तो हमें जो फाइंड आउट करने के लिए बोला है तो सबसे पहले उसका फार्मूला लिख लेंगे और फार्मूला में जो जो वैल्यू हमारे पास नहीं है उसको फाइंड आउट करते जाएंगे। तो इस तरह से हम ईजिली फिर उस आंसर को सॉल्व आउट कर सकते हैं। और इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। और इस तरह से एमसीक्यू भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके पहले क्लास में भी हमने बॅक ईएमएफ को किस तरह से निकाला था वो देखा था, उसमें हमें पावर आउटपुट पावर गिवन थी, इसमें एकदम सिंपल तरीके से वैल्यू गिवन थे, तो हम इसको इजी तरीके से सॉल्व कर लिया है। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। Thank you for watching this.